दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि किसी पर्वत का पंद्रह हजार मीटर से ऊंचा होना मुमकिन है ही नहीं? आप चाहे कितना भी जोर लगा लीजिए, लेकिन पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स उसको ऊपर जाने ही नहीं देगा। वो पर्वत को खींच खींच के नीचे रखे रहेगा। और क्या आपको पता है कि पृथ्वी की इस धरती के ऊपर हर साल कितने लाख लोगों का बोझ बढ़ता जा रहा है और इसे बढ़ा कौन रहा है? और क्या आप ये जानते हैं कि पृथ्वी पर 99% जीवित प्राणी कहां रहते हैं? और आपने गड्ढे के बारे में तो बहुत सुना होगा कि यहां पर गड्ढा, वहां पर गड्ढा, सड़क पर गड्ढा, गांव में गड्ढा, खेत में गड्ढा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अब तक इतिहास का सबसे गहरा गड्ढा कौन सा है, वो कब खुदा और इसके अंदर कहां तक इंसान पहुंच पाए हैं? और ये कि हमारे शरीर का कौन सा हिस्सा डेड सेल से बना हुआ है जिसको कितना भी काटे, कितना भी पीटे तो भी इसमें कोई भी दर्द महसूस नहीं होता। और इस तरह के बहुत सारे amazing facts इस वीडियो में आपको दिखने को मिलने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और बताइए कि हमारे शरीर का कौन सा ऐसा हिस्सा है जो डेड सेल से बना हुआ है। पता है तो अभी कमेंट कर दीजिए, वरना एंड तक तो मैं बता ही दूंगा। तो चलिए दुनिया के इन amazing facts को जानना शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर आठ, क्या आपको पता है पृथ्वी पर हर सेकंड में सौ से भी ज्यादा बार और हर दिन में आसमान से आठ लाख साठ हजार से भी ज्यादा बार बिजली गिरती रहती है? यानी कि जब आप इस वीडियो को अभी देख रहे हैं, इस बीच कई हजार बार बिजलियां आसमान से पृथ्वी पर गिर चुकी हैं। है ना amazing? फैक्ट नंबर दो, पूरे ब्रह्मांड में एक पृथ्वी ही ऐसा प्लेनेट है जहां पर आपको पानी, ठोस, लिक्विड और गैस तीनों अवस्था में मिलता है। और ये एक चीज हमारी पृथ्वी को बनाती है खास। वैसे तो लोग लगे पड़े हैं चांद पर, मंगल ग्रह पर पानी ढूंढने के लिए, कुछ ना कुछ ऐसा मिल जाए जिससे कि दो हज़ार पचास तक हम वहां पर रह पाए। बाकी कमेंट करके आप बताइए कि दो हज़ार पचास तक चांद पे रहना या फिर मंगल पे रहना क्या पॉसिबल है। अगर ऐसा होगा तो क्या आप वहां पर मकान लोगे या फिर आप यही ठीक हो? फैक्ट नंबर तीन, क्या हो अगर किसी इंसान को बिना किसी सुरक्षा उपाय के स्पेस में छोड़ दिया जाए तो क्या आपको पता है कि वो बस दो मिनट से ज्यादा जिंदा नहीं रह सकता है? वैसे ये एवरेज है, ये आपके स्टैमिना, आपका दिल और आप मेंटली कितने ज्यादा प्रिपेयर्ड हैं इस पर डिपेंड करता है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके स्टैमिना के हिसाब से, आपके मेंटल पावर के हिसाब से आप स्पेस में बिना किसी सुरक्षा के कितनी देर तक रह सकते हैं। फैक्ट नंबर चार, आप में से बहुत सारे लोग ऊंचे ऊंचे पर्वतों पर गए होंगे और आपने बहुत सारी पर्वत की ऊंची चोटियां देखी होंगी, लेकिन क्या आपको पता है कि इनमें से सबसे ऊंची पर्वत की चोटी भी पंद्रह हजार मीटर से ज्यादा ऊंची नहीं हो सकती? दरअसल पंद्रह हजार मीटर से ऊंचा किसी पर्वत का होना संभव है ही नहीं। आप कितना भी जोर लगा लीजिए, लेकिन पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स पर्वतों को ऊपर जाने ही नहीं देगा। वो खींच खींच के उसे पंद्रह हजार मीटर के अंदर ले आएगा। फैक्ट नंबर पांच, क्या आपको पता है कि हर साल हम पृथ्वी पर कितना ज्यादा बोझ बढ़ा देते हैं? हाँ, नए लोगों की वजह से बढ़ता है। हर साल पृथ्वी पर लगभग सतहत्तर लाख लोगों का बोझ बढ़ जाता है। और इसको बढ़ाने में सबसे खास भूमिका किसकी है? बिल्कुल सही, हम हिंदुस्तानी।
और चाइना। इन दोनों देशों के लोगों से मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है कि रातों को इतना भी ज्यादा प्यार मत करो, और अगर करो तो बर्थ कंट्रोल के उपाय करो, धरती पर इतना बोझ तो मत बढ़ाओ। दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा, और ऐसे ही मजेदार facts को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली मजेदार फैक्ट वीडियो में, तब तक बी हैप्पी, बी नाइस।